नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel winners education point पर। आप सभी से निवेदन है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर दें। साथ ही हमारी जो मुख्य मुख्य क्वेश्चन है वो टेलीग्राम पर भी इसकी पीडीएफ उपलब्ध कराई जाती है। चलिए दोस्तों, आज का जो वीडियो है हमारा उसमें जेल प्रहरी एवं पीएससी के कुछ मुख्य मुख्य प्रश्नों को रखा गया है। चलिए चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय एचआरडी ने घोषणा की है कि भारत की दो सबसे लोकप्रिय प्रतियोगी परीक्षाएं संयुक्त प्रवेश परीक्षा जे डबल ई और राष्ट्रीय योग्यता और प्रवेश परीक्षा नीट निम्न द्वारा आयोजित की जाएगी, जिसके चार ऑप्शन नीचे दिए गए हैं। भारतीय माध्यमिक शिक्षा प्रमाण पत्र आईसीएसई, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी एनटीए और चौथा ऑप्शन है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी एनटीए, जो कि इन दोनों परीक्षाओं को आयोजित करता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तुमकुर जिले के सूखा प्रभावित पावागढ़ क्षेत्र में 2000 मेगावाट एमडब्ल्यू की कुल क्षमता वाली प्रथम चरण शक्ति स्थल सौर पार्क का उद्घाटन हुआ, जो कि किस राज्य में स्थित है? ओडिशा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना। तो इसका राइट आंसर है कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के कौन मध्य प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री थे निम्नलिखित में से? श्री कैलाशनाथ काटजू, श्री भगवंत राव मंडलोई, पंडित द्वारिका प्रसाद मिश्रा, पंडित रविशंकर शुक्ला। तो इसका राइट आंसर है श्री कैलाशनाथ काटजू, जो कि मध्य प्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री थे। चौथा क्वेश्चन है, घूमर किस भारतीय राज्य का पारंपरिक सामाजिक लोक नृत्य है? राजस्थान, गुजरात, असम, पंजाब। राइट आंसर है राजस्थान। घूमर भारत की राजस्थान राज्य का पारंपरिक सामाजिक एवं प्रसिद्ध लोक नृत्य है। फिफ्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्थान द्वारा जागो ग्राहक जागो अभियान चलाया गया? भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड, भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ मर्यादित, तीसरा है खाद्य और कृषि संगठन, चौथा है वायदा बाजार उद्योग। तो इसका राइट आंसर है वायदा बाजार उद्योग, जिसने जागो ग्राहक जागो अभियान जागरूकता अभियान चलाया था।
सिक्स्थ क्वेश्चन है, भारतीय सामान्य चुनाव को वर्ष खालिस्तान में आयोजित किया गया था। यह बहुत आईएमपी क्वेश्चन भी है कि प्रथम भारतीय सामान्य चुनाव को किस वर्ष में आयोजित किया गया था। ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन से तिरपन, उन्नीस सौ इक्यावन से बावन, उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ बावन। इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बावन में प्रथम भारतीय सामान्य चुनाव को आयोजित किया गया था। मध्य प्रदेश में सिरोंज शहर भूकंपीय क्षेत्र वर्गीकरण के खालिस्तान के अंतर्गत आता है। पहला ऑप्शन है जोन फर्स्ट क्षेत्र फर्स्ट, जोन फाइव क्षेत्र फाइव, जोन सेकंड क्षेत्र सेकंड, जोन थर्ड क्षेत्र थर्ड। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है जोन सेकंड एवं क्षेत्र सेकंड। मध्य प्रदेश में जो सिरोंज शहर है, सिरोंज शहर है वह भूकंपीय क्षेत्र वर्गीकरण के जोन सेकंड एवं क्षेत्र सेकंड में आता है। आठवां क्वेश्चन है, जैन साधु तरुण सागर जी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ था? देवास, मुरैना, दमोह, आगरमालवा। तो इसका राइट आंसर है दमोह। जैन साधु मुनिषी तरुण सागर जी जो कि अपने कड़वे प्रवचन के लिए प्रसिद्ध हुए हैं, इनका जन्म मध्य प्रदेश के दमोह जिले के गुहची नामक ग्राम में हुआ था। नाइन्थ क्वेश्चन है, भारत में निजीकरण किया गया पहला रेलवे स्टेशन कहाँ पर स्थित है? इटारसी, गणेशगंज, हबीबगंज, खजुराहो। इसका राइट आंसर है हबीबगंज। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। भारत में निजीकरण किया गया पहला रेलवे स्टेशन हबीबगंज जो कि भोपाल में स्थित है। दसवां क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में जापानी औद्योगिक टाउनशिप खालिस्तान में स्थापित की गई है। पीथमपुर, सिंगरौली, कटनी, बीना। इसका राइट आंसर है पीथमपुर। मध्य प्रदेश में जापानी औद्योगिक टाउनशिप पीथमपुर में स्थापित की गई है। कितनी राष्ट्रीय वार्षिक योजनाएं अब तक प्रस्तावित की गई हैं? सात, पाँच, चार, छः। इसका राइट आंसर है छः। राष्ट्रीय वार्षिक योजनाएं अब तक टोटल छः प्रस्तावित की गई हैं। मध्य प्रदेश के किस जिले में नौरादेही अभ्यारण्य स्थित है? बघेलखंड, ग्वालियर, सागर, रीवा। तो इसका राइट आंसर है सागर। मध्य प्रदेश में जो कि नौरा नौरादेही अभ्यारण्य है वह सागर जिले में स्थित है। तेरहवें क्वेश्चन पर चलते हैं।
जनवरी 2018 में फ्रेंड्स ऑफ एमपी समिट कहाँ आयोजित किया गया था? इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, भोपाल। इसका राइट आंसर है इंदौर। जनवरी 2018 में friends of MP summit Indore में आयोजित किया गया था। रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा संरक्षित रेशम और सूती धागों के साथ बुने हुए कपड़े का नाम बताएं। Maheshwari sari, tussar sari, batik print, Nandana print. तो इसका राइट आंसर है महेश्वरी साड़ी। पंद्रहवें क्वेश्चन पर चलते हैं। मध्य प्रदेश में 2018 के वार्षिक शासकीय स्वच्छ सर्वेक्षण सर्वे में दूसरे स्थान पर रखे जाने वाले शहर का नाम बताइए। तो दूसरे स्थान पर रखे जाने वाले शहर का नाम है भोपाल, क्योंकि प्रथम स्थान इंदौर का था। सोलहवें क्वेश्चन पर चलते हैं। पंडित शिव कुमार शर्मा किस शास्त्रीय संगीत वाद्य यंत्र के उस्ताद हैं? सितार, सरूद, संतूर, वीणा। इसका राइट आंसर देखते हैं। तो इसका राइट आंसर है संतूर। पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर संगीत वाद्य यंत्र के उस्ताद हैं। निम्नलिखित में से कौन मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके ऑप्शन देखते हैं। दूधराज या सुल्ताना बुलबुल, जिसका नाम है एशियाई पैराडाइज फ्लाई कचर। दूसरा ऑप्शन है महाधनेश ग्रेट हार्नबिल। तीसरा है गोंडा बर्ड इंडियन बस्टर्ड। चौथा है नीलकंठ इंडियन रोलर। इसका राइट आंसर देखते हैं, दूधराज या सुल्ताना, इंग्लिश में इसका है एशियाई पैराडाइज फ्लाई कचर, जो कि मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी है। अठारहवां क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सी कछुए की एकमात्र प्रजातियां पाई जाती हैं? जियोकेलेन एलिगेंस, कचुगा ढोगोक। तीसरा ऑप्शन दिया गया है निलशोनिया हुलुम और चौथा है चित्रा इंडिका। तो इसका राइट आंसर है जियोकेलन एलिगेंस, जो कि कछुए की एकमात्र प्रजाति मध्य प्रदेश में पाई जाती है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सरकारी संस्थान ने भारत में कृषि अपशिष्ट के प्रतिशत का अनुमान लगाया? खाद्य और कृषि संस्थान, केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी प्रौद्योगिकी संस्थान, भारतीय राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ मर्यादित और चौथा है वायदा बाजार आयोग। इसका राइट आंसर है केंद्रीय कटाई उपरांत अभियांत्रिकी प्रौद्योगिकी संस्थान, जो कि भारत में कृषि अपशिष्ट के प्रतिशत का अनुमान लगाती है। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब करें, उस वीडियो को लाइक एवं शेयर करें।
बीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी नदी के तलछट से बनी हुई है एवं जिसमें पोटास अधिक लेकिन फास्फोरस कम होता है? लेटेराइट मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल एवं पीली मिट्टी। तो इसका राइट आंसर है जलोढ़ मिट्टी, जो कि नदियों के तलछट से बनी होती है। इसमें पोटास अधिक मात्रा में पाया जाता है एवं फास्फोरस कम मात्रा में पाया जाता है। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग कुछ हिंदी के क्वेश्चन भी लेकर चलते हैं, जो कि जेल प्रहरी आदि सभी कंपटीशन के एग्जामों के लिए इम्पोर्टेंट है। आज का पहला क्वेश्चन है हिंदी के लिए, दूध के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनिए। दो दुग्ध खीर गोरस, दुग्ध क्षीर रस, दुग्ध क्षीर गोरस, शुद्ध क्षीर गोरस। तो इसका राइट आंसर है दुग्ध क्षीर गोरस। ये तीनों ही नाम दूध के पर्यायवाची हैं। सेकंड क्वेश्चन, मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, मैं निम्न में से कौन सा रस है? भक्ति रस, अद्भुत रस, वात्सल्य रस, शांत रस। तो इसमें अपन देख के अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें गोपाल कृष्ण जी की भक्ति की गई है, जो कि सूरदास जी ने की थी। तो इससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि इसका राइट आंसर भक्ति रस होगा। थर्ड क्वेश्चन पर चलते हैं, अंधेर मचना मुहावरे का अर्थ निम्न विकल्पों में से कौन सा है? कुव्यवस्था होना, योग्यता न होने पर भी सफल होना, मनोकामना पूर्ण होना, बुद्धि नष्ट होना। राइट आंसर है कुव्यवस्था होना। चौथे क्वेश्चन पर चलते हैं, आप प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? आपा, मिलाप, आपत्ति, आप। इसका राइट आंसर है मिलाप, जो कि आप प्रत्यय से बना हुआ शब्द है। फिफ्थ क्वेश्चन है, मुनिगण का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? मुनिगण, मुनिगण, मुनिगण। और चौथा ऑप्शन है मुनिगण। तो इसका राइट आंसर है थर्ड वाला मुनिगण, जो कि मुनिगण का शुद्ध रूप दिया गया है। धन्यवाद दोस्तों आपका हमारे इस वीडियो को देखने के लिए। अब आपसे मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।